हाई नमस्कार सो यह हरियाना ने जैसा कि मैंने आप लोगों पहले का था और मैंने बोला मैं तीन दिन से वीडियो नहीं बना पा रहा था कि इस काउंसलिंग का अंत तभी होगा जब ऑफ-लाइन स्पॉट रहा होगे मेरा शब्द याद है और वह शुरू हो गया है और यह करना ही पड़ेगा नहीं तो यह ओनलाइन सीट का खेला चलता रहेगा लोग चार चर फरॉंप लेते रहेंगे और सीटे बरबात होती रहेंगे और कार्वीड अगर्ती जाएगी बरती जाएगी तो अभी मैं गहीं बना सकता आप प्लीज हजान की वेब्सेट को लिएगा उसमें ये UHSR वली में सब लिखा हुए इन्होंने fresh ratio तक भी अलाओ कर दिये आज-ाज होगा 29 तरीको रात तक कल सुबह आप पहुँचिए कागज आपको पताईए कौन से लेके जाने होते है सबसे बड़ी बात है DD लेके जाने है और देखे वही मैंने का था कि रूह लिए यह स्पॉट का कि DD होना चाहिए DD होगा काउसलिंग एन एडमिशन और अकाउंट फो DMER पेवालेट सापला रो तक कितने का DD बना के जाने है वो भी देखे लिखा वैफी से जैसा कि हम जानते हैं हर्याना में तीन त्रहे कॉलिज हैं तो आदेश N.C. जजजर में छेलाग रुपे फीज जानी है SGT में नौलाग पिजटतर रहा रुपे जानी है अलफला में 6-37 जानी है और छटा कॉलिज कौन सा बच गया सादोपूर सादोपूर में शायद अलॉट्मन में आठ लाग पचाहाँ सा जाना है वैसे यह लोग एक लाग रुपे अच्जेस्स कर लेते थे ओलनाइन फीस का तब लिखा वैं तो बेपोच ओलन तूदा ओलन वेबर्मिशन पोर्टल लेकिन उन्हें यह भी लिख यहां पर तो फिर दो दिबांड राफ अब यह मतलब है कि एक आप लेजाए यह छे लाग रुपे का और एक आप लेजाए तीन लाग पिशत्तर आजार का ठीक है ना तो छे जमा तीन पिशत्तर आपका काम हो जाएगा सब्सक्राइब आपके लिए लिए अलफला का है छे लाग 37,500 सादोपूर का है 8,50 तो मेरे बाद ध्यान से समझे एक बनवाईए छे लाग का एक बनवाईए छे लाग ए 37,500 तो आपके दोनों कबर हो गए फिर इसी में लल्य गरा को सादोपूर पहुंचना है तो 6,37 आट सब्सक्राइब आपके लिए तो आपके सारे कॉलिज कबर हो जाएंगी मैं बीवेस के बात कर रहा हूं ऐसी सरकारी वाले अपना हिसाब लगाईए ओके और लगाने के बाद जो सीट बस्ती है उसको आप लीजिए उसे आपके ड्राफ्ट बनवाईए इमेजिट लेक्शन कीजिए आपका दिन शुबहो नमस्कार और जैसा ही मैंने कहा था स्पार्ट लाइन ऑफ इस दा ओली सॉलूशन जो इस बार एनमसी ने यह कर दिया है ऑनलान काउंसलिंग वाला तो हर्याना ऑफ्लाइन स्पार्ट के लिए कर रहा है बाबाए टेक कियर हैव नाइस दे